अस्सलाम वालेकुम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम एक्सरसाइज 3.2 का पार्ट 2 करेंगे। ये भी सेम वही है, फार्मूलाज लगाने, क्योंकि अब हमारे पास a cube plus b cube है तो हम इसमें एक नया फार्मूला लगाएंगे और हम पढ़ेंगे किस तरह से सॉल्व होता है। लास्ट टाइम मैंने आपको बताया था कि इसमें सबसे पहले आपको क्या करना होता है बेटा, इसके सबसे पहले आपको लिखना होता है, डेटा बनाना होता है इस सवाल में। तो डेटा क्या होता है, डेटा में वो चीज़ें आती हैं जो आपके सवाल में दिया हुआ होता है। तो आप क्या लिखोगे बेटा, गिवन लिखोगे। गिवन लिखने के बाद सबसे पहले आपको क्या, कौन सी वैल्यू दी हुई है, a plus B की वैल्यू दी हुई है। तो आपने क्या लिखा, a plus B लिखा, इसकी वैल्यू क्या दी हुई है 4, जबकि ए बी की वैल्यू क्या दी हुई है, ए बी की वैल्यू दी हुई है हमारे पास 3। और जबकि हमें निकालना क्या, जो चीज़ निकालना होता है उसमें मैंने आपको बताया था ना क्या लिखना होता है, रिक्वायर्ड, ये निकालना है। क्या निकालना है, a cube plus b cube. अब बोलेंगे ये वाला फार्मूला तो हमने कभी पढ़ा ही नहीं। जी बिल्कुल, अभी तक तो हमने ये वाला फार्मूला पढ़ा ही नहीं है। तो नाउ अभी हम स्टार्ट करते हैं इस फार्मूला को पढ़ना के स्टार्ट करते हैं किस तरह से ये होगा। तो और सबसे पहले आप लिखोगे फार्मूला, जहाँ पर a cube plus b cube लिखा हुआ आ जाए, मतलब जहाँ पे क्यूब वाला फार्मूला आ जाए, तो आपको वहाँ पे क्या लिखना होगा, कौन सा फार्मूला लगाना होगा, वो मैं आपको बताता हूँ। बहुत आसान सा फार्मूला है। आप लिखोगे a plus B का होल क्यूब जो कि बराबर होता है a cube plus b cube plus 3ab a plus b। ये आपका क्या है, फार्मूला है। क्या फार्मूला होता है, a plus B का होल क्यूब बराबर होता है a cube plus b cube plus 3ab और मल्टीप्लाई होता है ए बी से। ठीक है, ये आपका क्या है, फार्मूला है। तो आपको इसमें देखने ही से पता चल जा रहा है कि a cube plus b cube यहाँ पर है, a plus B की हमें वैल्यू दी हुई है, ए बी की वैल्यू हमें दी हुई है और ए प्लस बी की वैल्यू हमें दी हुई है। हम सिर्फ और सिर्फ वैल्यू पुट करेंगे और आंसर ले आएंगे, और बाकी शिफ्ट वगैरह जो करना होता है हम उसको करते हुए इसको आंसर लेके आ जाएंगे। तो आज जो हम सॉल्व करते हैं इसको, तो हम यहाँ लिखेंगे बेटा, यहाँ पे हम लिखेंगे सॉल्यूशन। आपने सॉल्यूशन लिखा, सॉल्यूशन लिखने के बाद क्या लिखा हुआ है, ए प्लस बी लिखा हुआ है। तो आप क्या करोगे, ए प्लस बी की वैल्यू क्या है हमारे पास 4 है, आपने 4 लिखा, उसके ऊपर क्या लगा दिया, क्यूब लगा दिया। फिर क्या लिखा हुआ है, इक्वल टू का निशान है, इक्वल टू का डाला। फिर क्या लिखा हुआ है, a cube plus b cube. क्या a cube plus b cube की कोई वैल्यू है? नहीं, हमें तो वैल्यू दी हुई नहीं है। तो हम क्या करेंगे, a cube plus b cube को वैसे ही लिख देंगे। फिर प्लस का निशान है, प्लस डालेंगे, 3 लिखा हुआ है, हम 3 को वैसे ही लिखेंगे। ए और बी की वैल्यू क्या दी हुई, ए बी की वैल्यू हमें दी हुई 3, क्योंकि ये मल्टीप्लाई हुआ था इसलिए मैंने इसको ऐसे करके लिख दिया है। और फिर इसके बाद क्या है, उसके बाद ए प्लस बी की वैल्यू लिखी हुई है, ए प्लस बी की वैल्यू क्या है हमारे पास 4 है, तो हमने 4 लिख दिया। सिंपल मल्टीप्लिकेशन परफॉर्म करना है और इसका आंसर ले आना है। लिखा हुआ है 4 का क्यूब, 4 का क्यूब ये नहीं कि 4 3 ज़ा पढ़ लो आप, बल्कि 4 का क्यूब मतलब 4 को 3 दफ़ा 3 टाइम्स मल्टीप्लाई करो, ठीक है। फिर इक्वल टू का निशान डाला, a cube plus b cube plus 36, ठीक है। 9 4 क्या हो जाता है, 36 हो जाता है। अब क्या करना है आपको, इसको ही मल्टीप्लाई कर लो। ये मैंने आपको बताने के लिए कहा था, डायरेक्ट भी सॉल्व कर सकते हो आप। 4 4 16 और 16 4 होता है हमारे पास 1, 16 4 64 होता है, ठीक है। और a cube plus b cube को वैसे लिखा, प्लस 36 वैसे लिखा, 36 जब इधर आएगा तो क्या हो जाएगा, माइनस हो जाएगा। 64 minus 36 a cube plus b cube, और 64 में 36 जाएगा तो क्या बचेगा बेटा, 28 बचेगा। A cube plus b cube, या फिर इसको आप ऐसे भी लिख सकते हो, a cube plus b cube की वैल्यू क्या आ रही है, 28 आ रही है। कितना आसान था ये, सिर्फ फार्मूला में वैल्यू पुट करो और आंसर ले आओ। अब हमारे पास क्वेश्चन नंबर 13 है, ये भी सेम है। क्या लिखा हुआ है, a cube minus b cube है, इसकी वैल्यू आपको निकालनी है, जबकि a minus B आपको 5 दिया हुआ है और ए बी की वैल्यू हमें 7 दिया है। सबसे पहले डेटा लिखा, फिर गिवन लिखा, और जो चीज़ मौजूद होता है आपको वो लिखना होता है। तो क्या लिखा हुआ है, a minus B की वैल्यू आपके पास है बेटा 5 है, जबकि आपके पास ए बी की वैल्यू क्या दी हुई है बेटा, आपके पास 7 दी हुई है। रिक्वायर्ड क्या है, जो चीज़ निकालना होता है उसको हम क्या कहते हैं, रिक्वायर्ड। तो हमारे पास दिया हुआ है a cube minus b cube की हमें वैल्यू निकालना है। अभी हमें थोड़ी देर पहले हमने सीखा कि फार्मूला कौन सा होता है, इसका फार्मूला आप लिखोगे। फार्मूला लिखने के बाद मैं मार्कर चेंज करके लिख लेता हूँ ताकि सही से नजर आए। फार्मूला होता है ए प्लस, सॉरी हम माइनस वाला निकालना तो ए माइनस बी का क्यूब बराबर होता है a cube minus b cube minus 3ab a minus b, मतलब हर वैल्यू में क्या लग जाता है, इसमें माइनस लग जाता है और कोई चेंजेस नहीं है। अब आपको क्या करना है, आपने सॉल्यूशन लिखना है। आपने सॉल्यूशन लिखने के बाद जो सवाल है उसको सॉल्व कर लेना है। A minus b, a minus b की वैल्यू दी हुई है, हाँ हमें दी हुई क्या दी हुई है, 5 दी हुई है, और इसके ऊपर क्या लगा हुआ है, क्यूब। इक्वल टू का निशान के बाद आपको क्या करना है, a cube minus b cube, a cube minus b cube की वैल्यू निकालनी है, तो इसको सेम टू सेम वैसे ही उतार दो। फिर कौन सा निशान है बेटा, उसके बाद साइन है हमारे पास माइनस, फिर 3 लिखा हुआ है, आपने 3 लिख दिया। ए बी की वैल्यू क्या दी हुई है, ए बी की वैल्यू हमें दी हुई है 7, तो हमने 7 लिख लिया, और ए माइनस बी की वैल्यू हमें क्या दी हुई है, 5 दी हुई है, ठीक है। यहाँ तक कोई मसला नहीं होगा। फिर इसके बाद क्या करना है, 5 का आपको 5 का क्यूब निकालना है। 5 का क्यूब क्या होता है, 5 का क्यूब होता है 125, ठीक है। इसके बाद क्या करना है बेटा, इसके बाद 5 का क्यूब निकालना है, तो 5 का क्यूब क्या होगा, 125 इक्वल टू ए क्यूब वैसे लिखा, बी क्यूब वैसे लिखा, और इन तीनों चीज़ों को आप जब मल्टीप्लाई करो तो क्या आ जाएगा आपके पास 105, ठीक है। अब ये 105 प्लस माइनस में वहाँ जाए क्या हो जाएगा, प्लस में हो जाएगा, तो क्या आ जाएगा 125 प्लस 105 इक्वल टू क्या हो जाएगा, a cube minus b cube. तो 105 प्लस कर दो, इसमें कितना हो जाएगा, 230। तो आपके पास क्या आ जाएगा, a cube minus b cube क्या आ जाएगा 230। तो हमारे पास आंसर क्या होगा फाइनल 230। कितना आसान था ये। सिर्फ हमारे पास अगला सवाल है, ये क्वेश्चन नंबर 14 है आपके पास, ठीक है। इसमें क्या लिखा है, find the value of 125 x का क्यूब प्लस y का क्यूब। इसकी वैल्यू आपको निकालनी है जबकि 5x plus y जो आपके पास है 13 है, और जबकि x y की वैल्यू आपके पास क्या है 10 है। तो आपको इसको निकालने का तरीका क्या होगा, सेम वही गिवन डेटा बनाना है जैसे हम करते हुए आ रहे हैं। तो सबसे पहले क्या लिखोगे बेटा, सबसे पहले लिखोगे डेटा। डेटा आपने लिखा, डेटा लिखने के बाद आप लिखोगे यहाँ पे गिवन। गिवन में क्या आ जाएगा, आपके पास वैल्यू कौन सी दी हुई है, 5x की वैल्यू दी हुई है प्लस y की वैल्यू क्या दी हुई है 13, जबकि x और y की वैल्यू आपको क्या दी हुई है 10 दी हुई है। इसमें घबराना नहीं है, इसमें सिर्फ ये समझने की कोशिश करना है कि पहले a और b लिखा हुआ था, अब a और b की जगह क्या लिखा हुआ है, x और y लिखा हुआ है। तो अल्फ़ाबेट या वेरिएबल से आपको घबराना नहीं है, बल्कि आप इसको समझ कर सॉल्व करने की कोशिश करना है। तो रिक्वायर्ड में क्या है, रिक्वायर्ड में निकालनी कौन सी वैल्यू, हमें निकालना है 125 x का क्यूब प्लस y का क्यूब, ये वैल्यू हमें निकालनी है। लेकिन निकालने से पहले एक चीज़ आप सोच लो कि आपको आगे जो वैल्यू दी हुई है वो अलग टाइप की दी हुई है, तो पहले उसको क्वेश्चन के अकॉर्डिंग बनाना है। तो उसको बनाने के लिए आप क्या करोगे, आप इसको ऐसे लिख सकते हो, 5x का क्यूब लिख सकते हो, मतलब 5 को जब क्यूब निकलता है तो 125 होता है, और x का क्यूब क्या होता है हमारे पास, x के ऊपर क्यूब लग जाए तो y का y आ जाएगा, सेम टू सेम आ जाएगा, और y का क्यूब, ठीक है, ये क्या हो जाएगा, इसको आपको निकालना है। अब निकालना है, लिखो मत, बस ये कर लो। ये बताने का इसलिए था कि आपको पता चल जाए कि a की वैल्यू हमारे पास क्या होगी 5x, और b की वैल्यू हमारे पास क्या होगी, b की वैल्यू हमारे पास y होगी, ठीक है। A की वैल्यू क्या होगी 5x और b की वैल्यू क्या होगी y होगी। तो आप इसको फार्मूला के अकॉर्डिंग लिख सकते हो, जहाँ जहाँ a होगा वहाँ वहाँ क्या लिख दोगे 5x, जहाँ जहाँ b होगा वहाँ वहाँ y लिख दोगे। लेकिन फार्मूला आप x y के अकॉर्डिंग ही लिखना। आ जाओ लिखते हैं। आपने क्या लिखा, फार्मूला लिखा। फार्मूला लिखने के बाद मैं यहाँ लिख देता हूँ, ठीक है। फार्मूला आपके पास क्या है, फार्मूला आपके पास है a plus B का होल क्यूब बराबर होता है a cube plus b cube plus 3ab और a plus B। यहाँ तक कोई मसला नहीं है, लेकिन आपका सवाल लिखा हुआ है x और y में लिखा हुआ है, तो मैं एक काम करता हूँ, मैं इसको x और y में लिख देता हूँ, जहाँ जहाँ a है उसको x और y करके पुट करके लिख देता हूँ ताकि आपको अच्छे से समझ में आ जाए, ठीक है। जहाँ x का क्यूब है चले x का 3 प्लस y का क्यूब प्लस 3xy और x plus y, जहाँ जहाँ a था वहाँ वहाँ x put कर दिया, क्योंकि बात वही है, वेरिएबल चेंज है। तो अब आपको क्या करना है, इसको अपने अकॉर्डिंग लिखना है सोल्यूशन के हिसाब से। किस तरह से लिखाएगा, x की वैल्यू हमारे पास क्या है, हमने अभी देखा था x की वैल्यू, इसको आप x भी लिख सकते हो, ठीक है। इसको x बोल दो और इसको y बोल दो। X की वैल्यू क्या है हमारे पास 5x है, तो x की जगह क्या पुट कर देंगे, 5x put कर देंगे, और y की जगह हमारे पास y आ जाएगा, इसके ऊपर क्या लग जाएगा, क्यूब। फिर इसके बाद क्या लिखा हुआ है, x cube plus y cube। X की वैल्यू क्या है, x की वैल्यू हमारे 5x है, तो हम क्या लिख देंगे 5x, और उसके ऊपर क्या लिखा हुआ है क्यूब, तो वैसे ही लिख देंगे, प्लस वैसे ही लिखोगे। Y की वैल्यू क्या है y, और उसके ऊपर क्यूब लगा हुआ है तो हम क्यूब वैसे ही लिख देंगे। फिर क्या लिखा हुआ है 3 लिखा हुआ है, तो हमने 3 लिखा, और x की वैल्यू क्या है हमारे पास, x की वैल्यू है 5x, तो हमने 5x वैसे ही लिखा, जबकि y की वैल्यू क्या है, y की वैल्यू हमारे पास y ही है। फिर इसके बाद आज क्या लिखा हुआ है, इसके बाद लिखा x plus y, x की वैल्यू क्या थी हमारे पास 5x, और जबकि y की वैल्यू क्या है बेटा y ही है। यहाँ तक कोई मसला नहीं है। अब क्या करना है, आपको ये सारी वैल्यू को सब्स्टिट्यूट करना है। 5x plus y, 5x plus y हमें दिया हुआ है, उसकी वैल्यू क्या आ रही है बेटा, उसकी वैल्यू आ रही है 13, और 13 के ऊपर क्या हो गया, क्यूब हो गया, ठीक है। फिर इसके बाद क्या है, 5 का क्यूब लगा हुआ है, तो 5 का क्यूब क्या होता है बेटा, 5 का क्यूब होता है 125x, और इसके बाद क्यूब है तो क्यूब वैसे ही लिख दें, और y का क्यूब भी हमने वैसे ही लिख दिया, प्लस 3 5 से कितना होता है, 3 5 से 15 होता है, और x y हम वैसे ही लिख देंगे। और क्या लिखा है 5x plus y, 5x plus y की वैल्यू क्या है 13 है। यहाँ तक कोई मसला अभी तक कोई मसला नहीं होनी चाहिए। हमने क्या करा, पहले फार्मूला के अकॉर्डिंग पहले लिखा x और y के, फिर then formula के अकॉर्डिंग उसकी वैल्यू लिखी, एंड then फिर सारी वैल्यू को हम पुट करते जा रहे हैं। अब आज क्या होता है, 13 का जब आप क्यूब निकालते हो तो क्या आता है, 13 को 13 टाइम आप क्या कर दो, मल्टीप्लाई कर दो, तो आपके पास क्या आ जाएगा, इसकी वैल्यू आ जाएगी आपके पास 2197, ठीक है। 25x का क्यूब वैसे ही लिखेंगे क्योंकि इसकी वैल्यू तो हमें निकालनी है, और ये 15 लिखा है, 15 वैसे ही लिखा। X y की वैल्यू क्या है बेटा, x y की वैल्यू 10 है, तो 10 लिखा और 13 लिखा। इन सबको ही मल्टीप्लाई करके देखो क्या आ रही है, इन सबको मल्टीप्लाई करते हैं, 15 मल्टीप्लाई होगा आपके पास 10 से, ठीक है, और फिर 10 मल्टीप्लाई होगा, जो वैल्यू आएगी वो होगी 13 से। तो हमारे पास क्या आ रही है इसकी वैल्यू, जब इसको हमने मल्टीप्लिकेशन परफॉर्म किया तो हमारे पास 297 वैसे ही आया, 125x का क्यूब हमने वैसे ही लिखा, y का क्यूब हमने वैसे ही लिखा। जब इसको मल्टीप्लाई करा तो हमारे पास वैल्यू आई 1950। अब 1950 प्लस हो रहा है, यहाँ के क्या हो जाएगा, माइनस हो जाएगा। तो आ जाओ 2197 माइनस 1950 इक्वल टू 125x का क्यूब वैसे लिखा, y का क्यूब वैसे लिखा। इन दोनों को माइनस कर लो, इन दोनों को माइनस किस तरह से होगा, तो इसकी वैल्यू क्या आ रही है, इसकी वैल्यू आ रही है आपके पास 25x का क्यूब प्लस y के क्यूब की वैल्यू क्या आ रही है आपके पास 247। तो ये क्या होगा, आपका आंसर होगा।
कितना आसान था, बस आपको वैल्यू पुट करनी है और आंसर लेकर आना है। अब हमारे पास क्वेश्चन नंबर 15 आ गया है। 15 आसान है, ये भी क्या है, एक वैल्यू बड़ी सी दी हुई है, ए क्यूब और बी क्यूब की वैल्यू निकालनी है, माइनस बी क्यूब की वैल्यू निकालनी है, जबकि 6a minus 7b दिया हुआ है 11 और a b दिया हुआ है 8। तो आप लोग हमेशा याद रखना, जो यहाँ पे वैल्यू दी हुई होती है ना ए और बी के साथ या एक्स और वाई के साथ किसी की, वही आपकी वैल्यू ए की होती है, वही वैल्यू आपकी बी की होती है। आपको इतना इसको कैलकुलेट करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, डायरेक्ट भी आप देखकर इसको देखते हुए इसे सॉल्व कर सकते हो। तो आओ इसको करते हैं। हमने क्या लिखना है, हमने सबसे पहले लिखना है डेटा। डेटा के अंदर क्या आता है, गिवन। गिवन हमें क्या क्या दिया हुआ है, हमें दिया हुआ है 6a minus 7b किसके बराबर 11 के, जबकि a b की वैल्यू जो हमें दी है कितनी दी हुई है 8। जबकि हमें निकालना क्या है, रिक्वायर्ड क्या है, हमें निकालनी है वैल्यू 216a का क्यूब माइनस 343b का क्यूब। अब इसके क्यूब की वैल्यू निकालने के लिए आप अगर निकालना चाहते हो तो आप क्यूब रूट से निकाल सकते हो, लेकिन खैर यहाँ से डायरेक्ट भी देख सकते हो। क्या लिखा हुआ है, 6 लिखा हुआ है ए, इसका जब क्यूब होगा तो क्या होगा आपके पास 216 माइनस, और दूसरी वैल्यू क्या लिखी हुई है 7 लिखी हुई है, और 7 और b लिखोगे और इसका क्यूब लगाओगे तो क्या आ जाएगा 343। तो आपके पास a की वैल्यू क्या आ रही है, a की वैल्यू आपके पास आ रही है 6a, जबकि b की वैल्यू क्या आ रही है आपके पास 7b। ठीक है, यहाँ तक कोई मसला नहीं है। फार्मूला क्या होता है, फार्मूला हमारे पास वही होता है। सबसे पहले फार्मूला लिखोगे, फार्मूला क्या होगा, a हमें -1 निकालना है तो a minus B का क्यूब बराबर होता है a cube minus b cube minus 3ab और a minus B. ये आपका क्या है, फार्मूला है पूरा। आप क्या करोगे, सबसे पहले इस फार्मूला को 6a और 7b के अकॉर्डिंग इसको कन्वर्ट करोगे। जहाँ a लिखा है वहाँ क्या लिख दोगे, 6a लिख दोगे। आप सॉल्यूशन लिख दो, सॉल्यूशन लिखने के बाद क्या लिखोगे, जहाँ a लिखा होगा वहाँ क्या लिखा होगा, 6a लिख दोगे। 6a हो गया, फिर माइनस का निशान है और b हमारे पास क्या है, b 7b है, 7b लिखा हुआ। फिर उसके क्या ऊपर क्या लगा हुआ है, इसके ऊपर क्यूब लगा हुआ है, होल क्यूब। फिर इसके बाद क्या लिखा हुआ है, इक्वल टू का निशान, a cube minus b cube. A की वैल्यू हमारे पास क्या है 6a, तो 6a और उसके ऊपर क्या लग जाएगा, क्यूब लग जाएगा। फिर माइनस का निशान है, माइनस डालेंगे, जबकि b की वैल्यू क्या है 7b, तो आपने 7b लिखा और उसके ऊपर क्यूब लगा दिया क्योंकि फॉर्मूला में क्यूब लगा हुआ है। फिर माइनस का निशान डाला, फिर क्या लिखा हुआ है, 3 लिखा हुआ है। ए की वैल्यू क्या है हमारे पास 6 है, 6a है, जबकि b की वैल्यू क्या है हमारे पास, b की वैल्यू है हमारे पास 7b, तो आपने 7b लिखा और वैसे ही कर दिया। फिर a minus B same वही हो जाएगा, 6a minus 7b। ठीक है, अब आपको क्या करना है, वैल्यू पुट करना है और आंसर लेकर आना है। तो आ जाओ, 6a minus 7b की वैल्यू क्या है हमारे पास 11 है, तो 11 और उसके ऊपर क्या लग जाएगा, क्यूब। फिर इक्वल टू का निशान, 6a की वैल्यू क्या आएगी, 6 का जब क्यूब निकालोगे तो क्या आएगी 216 और उसके साथ क्या लग जाएगा, ए का क्यूब माइनस 7 का जब क्यूब निकालो तो क्या आ जाएगा 3 4 3 और उसके साथ क्या लग जाएगा बी का क्यूब माइनस 3 6 18 और 18 7 से कितना होता है आपका। जब हमने इसको मल्टीप्लाई करा एक दूसरे से क्या आया 126 और ए और बी को वैसे ही लिख दिया और फिर क्या लिखा 6a minus 7b की वैल्यू क्या है हमारे पास 11 है। ठीक है, यहाँ तक कोई मसला नहीं है। अब इसके बाद क्या करना है, आपको 11 का क्यूब निकालना है, तो 11 का क्यूब की वैल्यू क्या आती है हमारे पास 1331। ठीक है, फिर क्या लिखा है 216 वैसे ही लिखेंगे क्योंकि इसकी तो वैल्यू हमें निकालनी है, माइनस 343 वैसे ही लिखेंगे, बी का क्यूब वैसे ही डालेंगे, 126 आपने 126 वैसे लिखा, ए बी की वैल्यू हमारे पास क्या है बेटा 8 है, तो हमने क्या लिख दिया 8 लिख दिया और 11 को वैसे ही लिख दिया। इन तीनों को मल्टीप्लाई करो और देखो क्या आ रही है वैल्यू 8 11। तो हमारे पास इसकी वैल्यू आ रही है बेटा 1331 वैसे ही लिख देंगे, 216 ए का क्यूब वैसी, 343 बी का क्यूब वैसी, माइनस जब इसको मल्टीप्लाई किया तो हमारे पास वैल्यू आई 11088। ये माइनस में यहाँ के क्या हो जाएगा प्लस में हो जाएगा, तो आज 1331 प्लस 11088 बराबर है 216 ए का क्यूब माइनस 343 बी का क्यूब। इन दोनों को प्लस करो तो क्या आ रही है वैल्यू 1331। तो हमारे पास वैल्यू जो आ रही है वो आ रही है 216 ए का क्यूब माइनस 343 बी का क्यूब की वैल्यू क्या आ रही है, इसको मैंने यहाँ लिख दिया और इसको ऐसे लिख दे रहा हूँ 12419। तो ये क्या आपका आंसर। अब हमारे पास इसका क्वेश्चन नंबर 16 है, ये भी आसान है, आपको डरना नहीं है कि ये अपॉन में वैल्यू लिखी हुई है x plus 1 upon x 3, तो इससे कोई मसले की बात नहीं है, बल्कि हम इसको भी बिल्कुल सेम टू सेम वैसे ही सॉल्व करेंगे, बिल्कुल मसला नहीं, सेम वही क्यूब वाला फार्मूला लगेगा और ये सॉल्व हो जाएगा। सबसे पहले आप क्या लिखोगे डेटा, डेटा में लिखने के बाद लिखोगे गिवन, और गिवन में जो वैल्यू दी हुई होती है वो लिखते हैं। क्या दी हुई है x plus 1 upon x की वैल्यू क्या दी हुई है 7, जबकि एक्स वाई की वैल्यू नहीं दी हुई है, बताऊंगा क्यों नहीं दी हुई है। फिर इसके बाद क्या लिखना है, रिक्वायर्ड क्या है, आपको निकालना है क्या है, आपको निकालना है बेटा x cube plus 1 upon x cube, इसकी वैल्यू आपको निकालनी है। तो आप एक बार ये देख लो कि ए की वैल्यू या बी की, एक्स लिखा हो तो एक्स की वैल्यू लिख लेते हैं। एक्स की वैल्यू हमारे पास एक्स है क्योंकि क्यूब लगा हो तो उसके नीचे वाली वैल्यू होती है एक्स, जबकि वाई की वैल्यू क्या है हमारे पास 1 अपॉन एक्स। क्यों 1 अपॉन एक्स क्यों, इसके बाद क्यूब लगा हुआ है ना, क्योंकि क्यूब वाली जो वैल्यू होती है वो क्या होती है एक्स की, ये एक्स की होती है, ये वाई की होती है, ये ए की होती है, ये बी की होती है। ठीक है, वेरिएबल चेंज था तो वेरिएबल चेंज ही करके लिखा है, तो एक्स की वैल्यू हमारे पास एक्स ही है, जबकि वाई की वैल्यू क्या है 1 अपॉन एक्स। फार्मूला क्या होता है, फार्मूला मैं डायरेक्ट लिख रहा हूँ, ठीक है, ए बी करके नहीं लिख रहा हूँ क्योंकि आप आपको आ जाना चाहिए। फार्मूला होता है हमारे पास x plus Y का क्यूब बराबर होता है x cube minus y cube minus 3 हमारे पास प्लस वाला फार्मूला, हम प्लस लगाएंगे, प्लस एक्स वाई और क्या होता है एक्स प्लस वाई। ये मैं ए बी वाले फार्मूला ही को लिखा हूँ। ये ए प्लस वाई का क्यूब बराबर होता है a cube b cube plus 3ab और ए प्लस बी। तो मैंने उसकी जगह सिर्फ एक्स और वाई लिखा है, ठीक है, क्योंकि हमारा सवाल एक्स वाई वाला था तो इतना करने की ज़रूरत ही नहीं थी, मैं डायरेक्ट ही लिख दिया। अब इसके बाद क्या करना है, जहाँ जहाँ एक्स लिखा वहाँ वहाँ एक्स और जहाँ जहाँ वाई लिखा है वहाँ पे 1 अपॉन एक्स। आ जाओ, क्या लिखा हुआ है, एक्स की जगह एक्स ही लिखेंगे, प्लस वाई की जगह क्या आ जाएगा 1 अपॉन एक्स आ जाएगा और उसके ऊपर क्या लग जाएगा, क्यूब लग जाएगा। फिर इक्वल टू का निशान है, एक्स क्यूब लिखा हुआ है तो एक्स क्यूब वैसे लिखा, प्लस वैसे लिखा, वाई की जगह 1 अपॉन एक्स हो जाएगा, ठीक है, एक्स और क्यूब यहाँ लगा देता हूँ क्योंकि 1 के ऊपर क्यूब होगा तो 1 ही आएगा, तो फ़ायदा कुछ नहीं है, तो मैं नीचे ही लगा दिया। फिर प्लस लिखा, प्लस का निशान डाला और फिर क्या लिखा हुआ है, 3 लिखा हुआ है, तो आपने 3 वैसे ही लिखा। अब हमें क्या लिखना है, एक्स की वैल्यू लिखनी है, एक्स की वैल्यू एक्स ही होती है और वाई की वैल्यू क्या है हमारे पास 1 अपॉन एक्स है। और फिर इसके बाद क्या लिखा हुआ है, एक्स प्लस वाई, सेम वही लिख दो, एक्स लिखा आपने, प्लस लिखा, 1 अपॉन एक्स लिख दो क्योंकि वाई की वैल्यू एक्स होती है। यहाँ तक कोई मसला यकीनन नहीं होगा। अब क्या करना है, अब देखो कैंसिल आउट क्या हो रहा है, ये इसके साथ डिवाइड, ये मल्टीप्लाई और डिवाइड, ये क्या कर जाएगा, ये वैल्यू कट जाएगी, तभी हमें एक्स वाई की वैल्यू नहीं दी हुई है इसमें क्योंकि वो कैंसिल आउट हो जाती है। और सिंपल और सॉल्व करना है, एक्स प्लस 1 अपॉन एक्स की वैल्यू हमें क्या दी हुई है 7, तो हमने 7 लिखा और 7 के ऊपर क्या लगा दिया, क्यूब लगा दिया। एक्स क्यूब और वाई क्यूब की हमें वैल्यू नहीं दी हुई है तो हमें इसको फाइंड आउट करना है, तो उसको वैसे ही लिखा, प्लस 3 वैसे ही लिखा, ये तो कट गया पूरा, हमारे पास क्या बचे, ये बचे, एक्स प्लस 1 की वैल्यू क्या दी हुई हमें 7, यहाँ तक कोई मसला नहीं। अब क्या करना है, 7 का क्यूब निकालना है, 7 की वैल्यू आती है 3 4 3 और क्या है x cube plus 1 upon x plus और 3 7 ज़ा, 3 7 ज़ा कितना होता है 21 होता है, ये प्लस हो रहा है, यहाँ के क्या हो जाएगा माइनस हो जाएगा, तो 3 4 3 जब minus 21 equal to x cube plus 1 upon x cube. 3 4 3 में से माइनस कर दो आप 21 को, तो आपके पास वैल्यू क्या आती है, आपके पास वैल्यू आती है, मैं इसको ऐसे करके लिख देता हूँ, x cube plus 1 upon x cube बराबर है 3 2 2। तो कितना आसान सा था, सिर्फ वैल्यू पुट करके आंसर लाना था। इसका एक और क्वेश्चन है, उसे आप खुद करें सॉल्व। अब इसके बाद हम क्या कहते हैं न्यू पार्ट में चलते हैं और आपको अगली एक्सरसाइज बताते हैं।